कितनी चालाकी से काम होता है ये मैं आपको समझाता हूं। Godi media कह देने से गोदी Godi media नहीं बनता, लेकिन उसकी वजह क्या है Godi media बनने की, ये खोल करके आपके सामने मैं रखता हूं। वायरल कराना जिम्मेदारी आपकी है। अच्छा, शुरुआत करूं Rubika Liaquat से। एक सवाल लगातार ये तो उठ रहा था कि जिस चैनल को Rubika Liaquat ज्वाइन कर रही हैं उसके हालात तो वैसे ही बहुत खस्ता हैं, कोई ब्रांड नहीं, क्या सोच के ज्वाइन कर लिया, क्या करेंगी, कहीं बहुत मोटा पैसा तो नहीं मिल गया। तो ये सब सवालों के बीच में एक ट्वीट मेरी नजरों के सामने पड़ा और इस ट्वीट को करने वाले व्यक्ति को फॉलो अंजना ओम कश्यप के वेरीफाइड अकाउंट के द्वारा किया भी जाता है। तो वो ट्वीट में लिखा है कि भारत 24 की senior news anchor Rubika Liaquat ने उस चैनल को ज्वाइन करने के लिए डेढ़ करोड़ की भारी भरकम पैकेज पर चैनल ज्वाइन किया है। उस कंपनी ने Rubika Liaquat को मर्सिडीज गाड़ी भी दे दी और तो और यह भी बताया गया है कि Rubika Liaquat को कंपनी ने एक साल का पैकेज एडवांस में दे दिया, बस कैसे भी हमारी कंपनी में आ जाओ। तो ये तो सवाल का जवाब हो गया कि क्यों जाकर के ज्वाइन किया। अब Rubika Liaquat का जाना हुआ और एक बहुत बड़ी खबर सामने आती है कि पूरे देश में विज्ञापन बाजार में आई 40% की गिरावट के चलते एबीपी न्यूज ने अपने एबीपी गंगा, एबीपी साझा चैनल को बंद करने की अनौपचारिक घोषणा कर दी। सैकड़ों कर्मचारी रातों रात बेरोजगार हो गए, कोई नोटिस पीरियड नहीं, कुछ भी नहीं। अभी जो चैनल्स है ना, ये सिर्फ डिजिटल नेटवर्क पे आपको दिखाई देंगे, सैटेलाइट चैनल पे नहीं दिखाई देंगे। सैटेलाइट चैनल जब मैं बोलता हूं उसका मतलब ये है कि आपको टीवी पे नहीं दिखाई देंगे। अब सवाल यह है कि उन लोगों का क्या होगा, एबीपी गंगा और एबीपी साझा के स्टाफ का। अब ये कहा जा रहा है कि उनको एबीपी न्यूज में ही एडजस्ट कर दिया जाएगा। बताया तो यह भी जा रहा है कि एबीपी गंगा के मैनेजिंग एडिटर रोहित सांवल को एबीपी न्यूज चैनल में आउटपुट हेड की जिम्मेदारी सौंपी गई है। जो आ, मीडिया चैनल्स के अंदर काम करते हैं उनको इस नाम की महत्वता पता होगी। ऐसा आप देखो, हर इंडस्ट्री में यही हाल है। ये नहीं है कि सिर्फ आप ही की इंडस्ट्री में है, ये मीडिया में की इंडस्ट्री में यही हाल है और आपकी भी इंडस्ट्री में यही हाल है। तो इंडस्ट्री इंडस्ट्री एक जैसी होती है, बहुत आम बात है। अब कर लो विरोध, करने वाले मीडिया, दिखाने वाले मीडिया, मीडिया के अंदर ये खबर, कुछ नहीं होगा। अब अगली मीडिया की कवरेज मैं आपको बताऊं, वो इंपॉर्टेंट है। उससे पहले डाटा देख लीजिए कि मीडिया की कवरेज किस बात पर निर्भर करती है। मोदी सरकार ने अपने कार्यकाल में प्रति घंटे साढ़े आठ लाख रुपए खर्चे हैं। हर दिन दो करोड़ रुपए के विज्ञापन खर्चे गए हैं। ये जानकारी कहां से मिलती है? ये सीबीसी वेबसाइट पे मिलती है। सीबीसी वेबसाइट को अगर आप खंगालेंगे तो वहां पर डेटा है। इस बात से पता चलता है कि इन विज्ञापनों में केंद्र संचार ब्यूरो सीबीसी के माध्यम से प्रिंट में और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कितना खर्च हुआ है। वहां डाटा साफ बताते हैं कि सरकार ने पिछले आठ सालों में और आठ महीनों में प्रिंट में एडवर्टीजमेंट पर अब तक तीन हजार दो सौ तीस करोड़ रुपए, इलेक्ट्रॉनिक में तीन हजार दो सौ साठ करोड़ रुपए खर्च किए हैं। दोनों को मिला लीजिए तो छह हजार चार सौ इक्यानवे दशमलव पांच छह करोड़ रुपए एडवर्टीजमेंट पर खर्च किए हैं सिर्फ। और ये बात सबको पता है कि नरेंद्र मोदी जी अपनी छवि को चमकाने के लिए सारा खर्चा आपकी गाड़ी कमाई, जिसको हम टैक्स बोलते हैं, उससे किया गया था। इसी बात पर आप एक ताली बजा दीजिए और एक कमेंट कर दीजिए। अब मैं आपको मीडिया कवरेज का डाटा इसलिए बताया ताकि अब आपको समझ में आ जाए कि मीडिया कवरेज क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है और कैसे इतनी इंपॉर्टेंट हो जाती है। पैसा आता हुआ अच्छा लगता है, अब उन्हीं के खिलाफ हो जाओगे पैसा आपको थोड़ी ना देगा। तो अब जो एक इंपॉर्टेंट ट्वीट मुझे मिला वो शकील जी का, वो ट्वीट ये देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरी समझो कि पूरी निचोड़ है। वो लिखते हैं कि आज खबर पटना की विपक्षी एकता की मीटिंग की खबरों से भरे हुए हैं जितने भी अखबार हैं। कल टीवी को भी देखना पड़ा, क्या मतलब हुआ? आप हमेशा ये कहते हैं ना कि मीडिया चाहे जितना भी गोदी में बैठ जाए, वो दो चीज को ना इग्नोर कभी नहीं कर सकता, चुनाव और चुनाव के नतीजे, इसको कभी इग्नोर नहीं कर सकता। उसको बताना पड़ता है कि कर्नाटक में कांग्रेस जीती है। ऐसा मत समझिए कि आगे भी ऐसा ही होगा, वह दिन भी आ सकता है जब जीत की खबर को भी उसी तरह से गोल मोल गोल मोल कर देंगे जैसे कि राहुल की पांच महीने तक चली यात्रा को मीडिया से गायब कर दिया गया था। दिखाने के लिए दिखा दिया था, लेकिन प्रायोरिटी बेसिस पर नहीं दिखाया गया था। समझिए इस बात को। ऐसी दूसरी चीजें हैं, विपक्ष की एकता। अभी पीछे मीटिंग होती है, बटे हुए विपक्ष को वह कोई महत्व ही नहीं देता, मीडिया कोई महत्व ही नहीं देता। लेकिन जैसे ही ये सभी एक साथ बैठते हैं, एक हुए, तो मीडिया को डर लगने लगता है। और उसी भय में क्या करता है मीडिया, उसकी बड़ी बड़ी खबरें चलाने लगता है, बताने लगता है कि ये हो सकता है, यहाँ समीकरण बिगड़ेगा, साथ आ गए हैं। अब आपने कल देखा होगा, मॉनिटर कीजिए इस बात को, कल दोपहर तक जब मीटिंग शुरू हो गई थी तो टीवी ने मतलब बहुत ज्यादा पॉजिटिव खबरें दिखाई, बोले कि अगर ये सत्ता में आ गए तो भैया थोड़ा इनको बता देंगे, हमने भी आपका पक्ष लिया था। मगर जैसे ही शाम आती है कवरेज उल्टी पड़ जाती है। केजरीवाल ने कांग्रेस के खिलाफ बोला, वह फिर एकता में मतभेद के मुद्दे ढूंढने लगती है मीडिया, वही आपको बताने लगती है कि इसका कुछ नहीं हो सकता, कबाड़ा है। इस तरह की उन्होंने डिबेट होनी शुरू हो जाती है, एकदम से पासा पलट देते हैं। विपक्ष को, खास तौर से कांग्रेस को, इस मीडिया के कैरेक्टर को समझना होगा। ये लाड़ पुचकार करके आप कुछ नहीं कर सकते हैं। कांग्रेस के बहुत नेता नेता हैं, वो अभी भी खुशी में रहते हैं कि चलो दो बार तो हमारी शक्ल इस मीडिया में दिख गई, हमारा काम बन गया। राहुल को कहते हैं दो बार देख के बहुत है, वो आत्ममुग्ध हैं अपने आप में। इतना करके मीडिया वाले पता क्या करते हैं, राहुल को और कांग्रेस को खुश कर देते हैं कि हाँ हमने आपका काम कर दिया, लेकिन बैक एंड से वो राहुल और कांग्रेस के खिलाफ ना मामले को तेज कर देते हैं खबरें दिखाकर छवि बिगाड़ने के लिए। क्योंकि कांग्रेस में असर रखने वाले नेता कह देते हैं ना कि फलाना मीडिया ठीक काम कर रहा है। एक्चुअली मीडिया ऐसा है क्यों, मैं आपको बताता हूं। एक विचार विचारधारा है, ये विचारधारा की लड़ाई है। रवीश ने भी कहा था, याद होगा आपको। तो दरअसल 1977 के बाद से प्रेस जो है ना वो दक्षिणपंथी पंथ की तरफ मुड़ गया है। आडवाणी ने जनता पार्टी की सरकार में सूचना प्रसारण मंत्रालय ले लिया था और इसीलिए लिया था कि प्रेस में ना संघ के जो लोग हैं, जो एक विचारधारा के जो लोग हैं, उसमें अंदर भर्ती कराई जा सके। सारे अखबारों में, रेडियो टीवी में संघ के लोगों की भर्ती करा दी गई। उसके बाद से कांग्रेस ने, लेफ्ट ने इस पर कभी ध्यान नहीं दिया। उल्टे ही उन्हीं लोगों को अपने पक्ष में करने की असफल कोशिश वो करते रहे और लगातार वो नाकाम होते रहे। प्राप्त कुछ नहीं हुआ, सब बेकार हो गया। सवाल यही है कि आप विपक्ष में हैं तो आप मीडिया को सुधार तो बिल्कुल नहीं सकते हैं। सुधार आप तब भी नहीं पाए थे जब आप दस साल सरकार में रहे थे। उस यूपीए के दौर में भी मीडिया कांग्रेस के कुछ नेताओं को चढ़ाती रही थी और सोनिया, राहुल, पीएम मनमोहन सिंह, कांग्रेस पे वो इस तरह से फिर हमला भी करती रही। इस ट्वीट से और डेटा से आपको पता चल गया होगा कि एक पक्ष में बोलना मजबूरी भी है और एक सोच भी है और उस तरह के लोग उसमें भर्ती भी हैं। फिलहाल हम ये कह सकते हैं कि हाँ, कांग्रेस की जीत को और विपक्ष के गठबंधन को वो कंप्लीटली इग्नोर कर सके, जैसे कि उसने राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को किया था, वो इस समय एकता को और जीत को फुल टू तरीके से इग्नोर नहीं कर सकती है। तो आपको मीडिया के अंदर की सच्चाई मैंने आपको बताई किस तरह से चीज़ें काम करती हैं। इतना आसान नहीं है जो कह दिया मान लेना। मीडिया वालों की तरफ से व्यूअरशिप में लगातार कमी आ रही है, रुझान सोशल मीडिया की तरफ हो चुके हैं। एबीपी न्यूज़ में भी छटनी आपको देखने को मिलेगी, एबीपी गंगा और एबीपी साझा तम तो कर ही दिए, सिर्फ डिजिटल प्लेटफॉर्म मिलेंगे, वहाँ तो खर्चा कुछ आएगा भी नहीं। इसीलिए इंपॉर्टेंट है जानकारी अपने पास रखना कि मीडिया किस तरह से काम करता है। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए, कंप्लीट पैकेज है। जनता को बताइए, दस मिनट दीजिए और मीडिया के अंदर की बातों को समझना शुरू कर दीजिए। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।